कांग्रेस नेता नवजोत सिंह सिद्धू ने दावा किया है कि पंजाब के मुख्यमंत्री और आम आदमी पार्टी के नेता भगवंत मान ने एक बार उनसे संपर्क कर कांग्रेस में शामिल होने की इच्छा व्यक्त की थी। नवजोत सिंह सिद्धू का यह दावा उनके कांग्रेस छोड़ने और फिर से बीजेपी ज्वाइन करने की अटकलों के बीच आया है। एक मीडिया संस्थान को दिए साक्षात्कार में सिद्धू से पूछा गया था कि क्या वे बीजेपी में लौट सकते हैं और क्या बीजेपी ने उनसे संपर्क किया है। इस प्रश्न के जवाब में सिद्धू ने दावा किया, मैं आपको एक बात बता सकता हूं कि किसने मुझसे संपर्क किया था। भगवंत मान साहब मेरे पास आए थे। अगर वे कहें तो मैं उन्हें वो जगह भी बताऊंगा जहां वे मिले थे। सिद्धू ने कहा, उन्होंने मुझसे कहा कि पाजी, अगर मैं उन्हें कांग्रेस में शामिल करा दूं तो मैं आपका डिप्टी बनने को तैयार हूं। उन्होंने मुझसे यह भी कहा कि अगर आप आम आदमी पार्टी में आ जाएं तो भी वे मेरे डिप्टी बनने को तैयार हैं। नवजोत सिद्धू ने बताया कि उन्होंने मान से कहा कि अगर वे चाहें तो कांग्रेस में उनका स्वागत है, लेकिन इसके लिए उन्हें दिल्ली में पार्टी नेतृत्व से बात करनी चाहिए। हालांकि पंजाब के सीएम भगवंत मान ने अभी तक नवजोत सिद्धू के इस दावे पर कोई प्रतिक्रिया नहीं दी है।